नमस्कार। अगर आपको याद हो कि प्रधानमंत्री मोदी ने लाल किले से इस साल एक भाषण में कहा था कि कैसे सरकार जनसंख्या वृद्धि रोकने के लिए बड़े कदम उठाने के बारे में सोच रही है, बड़े कदम उठाएगी भी, बड़े फैसले लेगी। और अब देश भर में हिंसा भी हो रही है उसके सहारे, ऐसे में Niti Ayog एक बड़ी मीटिंग करने जा रहा है। मैंने इसलिए प्रधानमंत्री मोदी के उस भाषण का जिक्र किया क्योंकि ये जो मीटिंग होने जा रही है Niti Ayog की, ये मीटिंग जनसंख्या नियंत्रण से ही जुड़ी होगी, उससे जुड़े अलग-अलग मुद्दों पर डिस्कस करेगी। इसमें पॉपुलेशन फाउंडेशन ऑफ इंडिया के अलावा जनसंख्या नियंत्रण से जुड़े देश भर के विशेषज्ञ और तमाम विभागों के अधिकारी भी इसमें हिस्सा ले रहे हैं। ऐसे में जबकि सीएए और एनआरसी को लेकर देश भर में मुस्लिम समुदाय गुस्से में है, जनसंख्या नियंत्रण को लेकर होने वाली मीटिंग उनको और भी नाराज कर सकती है, क्योंकि हमेशा से bjp और उससे जुड़े संगठन जनसंख्या वृद्धि को लेकर मुस्लिमों पर निशाना साधते रहे हैं। और ऐसे में Niti Ayog की इस मीटिंग के बारे में जो डिटेल्स हमारे सामने आई है वो ये कि एक तो पॉपुलेशन फाउंडेशन ऑफ इंडिया के लोग रहेंगे, तमाम सारे अधिकारी रहेंगे जो, जो अलग-अलग विभागों के हैं और इस फील्ड में जो एक्सपर्ट्स काम कर रहे हैं वो होंगे। एक विज़न तैयार किया जाएगा, विज़न 2035। इस विज़न में ये तय किया जाएगा कि अगले 15 सालों में कैसे जनसंख्या वृद्धि को रोका जाए। हालांकि Niti Ayog का मानना है कि जनसंख्या वृद्धि दर यानी जन्म दर तो कम हो रही है, लेकिन जनसंख्या की वृद्धि दर नहीं रुक रही है। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि 30% युवा जनसंख्या है जो प्रजनन वर्ग में आती है। 3 करोड़ ऐसी महिलाएं हैं जो 15 से 49 साल के बीच में आती हैं और इनके बीच में जागरूकता फैलाने के लिए इसके अलावा और कुछ सामाजिक या साइंटिफिक कदम उठाए जा सकते हैं, टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जा सकता है। इन सब विषयों पर चर्चा होगी। लेकिन Niti Ayog ने ये नहीं बताया कि क्या कोई सरकारी स्तर पर कानून जैसा कुछ लाया जा सकता है, क्या उस मुद्दे पर चर्चा होगी। तो कहीं से भी कोई सरकारी नुमाइंदा ऑफिशियल तौर पर, सरकारी नुमाइंदे से मतलब है कोई पॉलिटिकल, कोई भी पॉलिटिकल हस्ती इस मीटिंग में शामिल नहीं हो रही है, लेकिन तमाम सारे अधिकारी जो सरकार से ही जुड़े हैं वो इसमें हिस्सा लेंगे। ऐसे में ये मानकर चला जा रहा है, क्योंकि मीटिंग पहले से प्रस्तावित थी कि कहीं ना कहीं जो विजन 2035 बनना है जनसंख्या नियंत्रण को लेकर, उसमें उस दिशा में ये बड़ी मीटिंग है। और ऐसे में अगर इस मीटिंग का आउटकम ऐसे टाइम पर आता है और इसका आउटकम ऐसा कुछ आता है जिससे कि मुस्लिम समुदाय जो पहले से नाराज़ है उसके जख्मों पर और नमक लगता है, तो सरकार के लिए वाकई में मुश्किल हो जाएगी। हम अपडेट करेंगे आपको इस मीटिंग के जो आउटकम के बारे में, इस मीटिंग में क्या फैसले लिए जाते हैं उनके बारे में। आप देखते रहिए इंडिया न्यूज़, सब्सक्राइब करें इनखबर। थैंक यू, नमस्कार।
InKhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।